नमस्ते दोस्तों, Ars Study Point channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए हिस्ट्री का 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लेकर आए हैं जो कि NCERT BASED है। आज का हमारा टॉपिक है दिल्ली के सुल्तान। अगर आप हमारा पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Fb group और Telegram channel का भी लिंक दिया गया है, आप ज्वाइन कर ले, वीडियो लास्ट तक देखें। चलिए प्रश्न स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, दिल्ली एक महत्वपूर्ण शहर कब बना? दिल्ली एक महत्वपूर्ण शहर बारहवीं शताब्दी में बना। इसका आंसर होगा बी, बारहवीं शताब्दी में। साथ ही ध्यान रखिएगा, तोमरों और चौहानों के राज्यकाल में ही दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले दिल्ली किसके काल में राजधानी बनी? सबसे पहले दिल्ली तोमर राजपूतों के काल में राजधानी बनी। इसका आंसर का डी, तोमर राजपूतों के काल में। साथ ही ध्यान रखिएगा, बारहवीं सदी के मध्य में तोमरों को अजमेर के चौहानों के राज्यकाल में ही दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। इस शहर में देहलीवाल कहे जाने वाले सिक्के ढाले जाते थे जो कि काफ़ी प्रचलन में थे। इस शहर में सारे समृद्धशाली जैन व्यापारी रहते थे जिन्होंने अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? दिल्ली सल्तनत की स्थापना तेरहवीं शताब्दी में हुई थी। इसका आंसर होगा ए। साथ ही ध्यान रखिएगा, तेरहवीं सदी के आरंभ में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी में बदल गई जिसका नियंत्रण इस उपमहाद्वीप के बड़े क्षेत्रों पर फैला था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तोमर का शासनकाल क्या था? तोमर का शासनकाल आरंभिक बारहवीं शताब्दी से ग्यारह सौ पैंसठ तक था। इसका आंसर का ए, आरंभिक बारहवीं शताब्दी से ग्यारह सौ पैंसठ तक। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनंगपाल की शासनकाल क्या थी? अनंगपाल की शासनकाल ग्यारह सौ तीस से ग्यारह सौ पैंतालीस ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा सी, ग्यारह सौ तीस से ग्यारह सौ पैंतालीस ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, अनंगपाल तोमर राजपूत वंश के थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौहानों की शासनकाल क्या थी? चौहानों की शासनकाल ग्यारह सौ पैंसठ से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा ए, ग्यारह सौ पैंसठ से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज चौहान की शासनकाल क्या थी? पृथ्वीराज चौहान की शासनकाल ग्यारह सौ ग्यारह सौ पचहत्तर से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा डी, ग्यारह सौ पचहत्तर से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, पृथ्वीराज चौहान चौहान वंश के थे, जिन्हें चौहानों के नाम से भी जाना जाता था है। अब आते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुर्की शासक की शासनकाल क्या थी? तुर्की शासक की शासनकाल बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे ईस्वी तक थी। इसका आंसर का ए, बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे ईस्वी तक। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक की शासनकाल क्या थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की शासनकाल बारह सौ छह से बारह सौ दस ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा बी, बारह सौ छह से बारह सौ दस ईस्वी तक। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शमसुद्दीन इल्तुतमिश की शासनकाल क्या थी? शमसुद्दीन इल्तुतमिश की शासनकाल बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा सी, बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक शमसुद्दीन इल्तुतमिश की शासनकाल थी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान की शासनकाल कब से कब तक थी? रजिया सुल्तान की शासनकाल सन बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस ईस्वी तक थी। इसका आंसर होगा डी, बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस ईस्वी तक रजिया सुल्तान की शासनकाल थी। साथ ही ध्यान रखिएगा, रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी, जो कि सन बारह सौ छत्तीस में सिंहासन पर बैठी। उस युग के इतिहासकार मिन्हाज ए सिराज ने स्वीकार किया है कि वह अपने भाइयों से अधिक योग्य और सक्षम थी, लेकिन फिर भी वह एक रानी को शासक के रूप में मान्यता नहीं दे पा रहा था। दरबारी जन भी उसके स्वतंत्र रूप से शासन करने की कोशिशों से प्रसन्न नहीं थे। सन बारह सौ चालीस में उसे सिंहासन से हटा दिया गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन बलबन की शासनकाल कब से कब तक थी? गयासुद्दीन बलबन की शासनकाल बारह सौ छाछठ से बारह सौ सतासी ईस्वी तक थी। इसका आंसर का ए, बारह सौ छाछठ से बारह सौ सतासी ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, गयासुद्दीन बलबन तुर्की वंश के शासक थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलजी वंश का शासनकाल कब से कब तक था? खिलजी वंश का शासनकाल बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक था। इसका आंसर का ए, बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक खिलजी वंश का शासनकाल था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलालुद्दीन खिलजी का शासनकाल कब से कब तक था? जलालुद्दीन खिलजी का शासनकाल 1290 से बारह सौ छियानवे ईस्वी तक था। इसका आंसर का सी। ध्यान रखिएगा, 1290 से बारह सौ छियानवे ईस्वी तक जलालुद्दीन खिलजी का शासनकाल था। जलालुद्दीन खिलजी खिलजी वंश के शासक थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल कब से कब तक था? अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक था। इसका आंसर होगा ए, बारह सौ छियानवे ईस्वी से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण भारत को लक्ष्य करके सैनिक अभियान शुरू हुए और ये अभियान मोहम्मद तुगलक के समय में अपनी चरम सीमा पर पहुंचे। इन अभियानों में सल्तनत की सेनाओं ने हाथी, घोड़े, गुलाम और मूल्यवान धातुएं अपने कब्जे में ले ली। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलक वंश का शासनकाल कब से कब तक था? तुगलक वंश का शासनकाल तेरह सौ बीस से तेरह सौ चौबीस ईस्वी तक था। इसका आंसर का ए, तेरह सौ बीस से तेरह सौ चौबीस ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, खलजी तथा तुगलक शासक बंधकों के इस्तेमाल करते रहे और साथ ही अपने पर आश्रित भिन्न लोगों को भी ऊंचे राजनीतिक पदों पर बैठाने रह, बैठाते रहे, लेकिन इससे राजनीतिक अस्थिरता पैदा होने लगी। फारसी तवारीख के लेखकों ने निचले खानदान के लोगों को ऊंचे पदों पर बैठाने के लिए दिल्ली के सुल्तानों की आलोचना भी की है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक का शासनकाल कब से कब तक था? गयासुद्दीन तुगलक का शासनकाल तेरह सौ बीस से तेरह सौ चौबीस ईस्वी तक था। इसका आंसर का सी, तेरह सौ बीस से तेरह सौ चौबीस ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, गयासुद्दीन तुगलक तुगलक वंश के शासक थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद तुगलक के शासनकाल कब से कब तक था? मोहम्मद तुगलक का शासनकाल तेरह सौ चौबीस से तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक था। इसका आंसर का ए, तेरह सौ चौबीस से तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक मोहम्मद तुगलक का शासनकाल था। साथ ही ध्यान रखिएगा, मोहम्मद तुगलक तुगलक वंश के शासक थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल कब से कब तक था? फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक था। इसका आंसर का सी, तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल था। फिरोज शाह तुगलक तुगलक वंश के थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैयद वंश का शासनकाल कब से कब तक था?
सैयद वंश का शासनकाल चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यानवे ईस्वी तक था। इसका आंसर का ए, चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक सैयद वंश का शासनकाल था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खीज खान का शासनकाल कब से कब तक था? खीज खान का शासनकाल चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी तक था। इसका आंसर होगा ए, चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी तक। साथ ही ध्यान रखिएगा, खीज खान सैयद वंश के शासक थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का शासनकाल कब से कब तक था? लोधी वंश का शासनकाल चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक था। इसका आंसर होगा बी, चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक लोधी वंश का शासनकाल था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहलोल लोधी का शासनकाल कब से कब तक था? बहलोल लोधी का शासनकाल चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी ईस्वी तक था। इसका आंसर का सी, बहलोल लोधी का शासनकाल चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी ईस्वी तक था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुद्रमा देवी किस वंश की शासक थी? रुद्रमा देवी काकतीय वंश की शासक थी। इसका आंसर का ए, काकतीय वंश। ध्यान रखिएगा, रुद्रमा देवी काकतीय वंश की शासक थी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी रुद्रमा देवी का शासनकाल कब से कब तक था? रानी रुद्रमा देवी का शासनकाल बारह सौ बासठ से बारह सौ नवासी ईस्वी तक था। इसका आंसर होगा सी, बारह सौ बासठ से बारह सौ नवासी ईस्वी तक रानी रुद्रमा रुद्रमा देवी का शासनकाल था। साथ ही ध्यान रखिएगा, आधुनिक आंध्र प्रदेश के वारंगल क्षेत्र में किसी समय काकतीय वंश का राज्य था। रुद्रमा देवी ने अपने अभिलेखों पर पुरुषों जैसा अपना नाम लिखवाकर भ्रम पैदा किया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी दिद्दा का शासनकाल कब से कब तक था? रानी दिद्दा का शासनकाल सन 980 से 1003 ईस्वी तक था। इसका आंसर का डी, 980 से 1003 ईस्वी तक रानी दिद्दा का शासनकाल था। साथ ही ध्यान रखिएगा, कश्मीर का मदद करने के लिए रानी दिद्दा का नाम दीदी से निकला है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तान का संस्थापन किसके काल में हुआ?
सुल्तान का संस्थापन गयासुद्दीन बलबन के काल में हुआ। इसका आंसर का बी, गयासुद्दीन बलबन के काल में सुल्तान का संस्थापन हुआ। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद तथा इसकी मीनार का निर्माण कब हुआ? कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद तथा इसकी मीनार का निर्माण बारहवीं सदी के आखिरी दशक में हुआ। इसका आंसर का सी, कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद का निर्माण बारहवीं सदी के आखिरी दशक में हुआ। साथ ही ध्यान रखिएगा, यह मस्जिद नई दिल्ली में स्थित है। इसके निर्माता कुतुबुद्दीन ऐबक थे। पृथ्वीराज चौहान की पराजय के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस मस्जिद का निर्माण करवाया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगमपुरी मस्जिद कहाँ बनाई गई थी? बेगमपुरी मस्जिद जहांपनाह में बनाई गई थी। इसका आंसर का ए, जहांपनाह में। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण किसके राज्यकाल में हुआ था? बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में हुआ था। इसका आंसर का डी, बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में हुआ था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने ट्रांसऑक्सियाना पर हमला कब किया था? चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने ट्रांसऑक्सियाना पर हमला सन 1219 ईस्वी में किया था। इसका आंसर का सी, ध्यान रखिएगा, चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने ट्रांसऑक्सियाना पर हमला 1219 में किया था। साथ ही ध्यान रखिएगा, चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने 1219 में उत्तर पूर्वी ईरान में ट्रांसऑक्सियाना अर्थात आधुनिक उज-, उज्बेकिस्तान पर हमला किया। उसके शीघ्र बाद ही दिल्ली सल्तनत को उनका धावा झेलना पड़ा। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकालों के आरंभ में दिल्ली पर मंगोलों के धावे बढ़ गए। इससे मजबूर होकर दोनों ही सुल्तानों को विशाल सेना खड़ी करनी पड़ी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी कहाँ का था? शेर शाह सूरी बिहार का था। इसका आंसर का बी, शेर शाह सूरी बिहार का था। साथ ही ध्यान रखिएगा, शेर शाह सूरी ने बिहार में अपने चाचा के एक छोटे से इलाके के प्रबंधक के रूप में काम शुरू किया था और आगे चलकर उसने इतनी उन्नति की कि मुगल सम्राट हुमायूं तक को चुनौती दी और परास्त किया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी दिल्ली की राजगद्दी पर कब बैठा था? शेर शाह सूरी दिल्ली की राजगद्दी पर सन 1540 ईस्वी में बैठा था। इसका आंसर का बी, शेर शाह सूरी दिल्ली की राजगद्दी पर सन 1540 ईस्वी में बैठा था। साथ ही ध्यान रखिएगा, शेर शाह ने हुमायूं को हराकर सन 1540 ईस्वी में दिल्ली की राजगद्दी पर बैठा था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी ने दिल्ली पर कितने वर्षों तक शासन किया? शेरशाह सूरी ने दिल्ली पर पंद्रह वर्ष तक शासन किया। इसका आंसर का ए, शेरशाह सूरी ने दिल्ली पर पंद्रह वर्ष तक शासन किया। साथ ही ध्यान रखिएगा, सूर्यवंश ने केवल पंद्रह वर्ष अर्थात 1540 से 1555 ईस्वी तक शासन किया, लेकिन इनके प्रशासन ने अलाउद्दीन खिलजी वाले कई तरीकों को अपनाकर उन्हें और भी चुस्त बना दिया। महान सम्राट अकबर ने जब मुगल साम्राज्य को समेकित किया तो अपने प्रतिमान के रूप में शेरशाह की प्रशासन व्यवस्था को ही अपनाया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन तीन श्रेणियों का विचार सबसे पहले कब सूत्रबद्ध किया गया? तीन श्रेणियों का विचार सबसे पहले ग्यारहवीं शताब्दी में सूत्रबद्ध किया गया। इसका आंसर का बी, ग्यारहवीं शताब्दी में तीन श्रेणियों का विचार सबसे पहले सूत्रबद्ध किया गया था। साथ ही ध्यान रखिएगा, तीन श्रेणियों का विचार सबसे पहले ग्यारहवीं शताब्दी में फ्रांस में सूत्रबद्ध किया गया। इसके अनुसार समाज को तीन वर्गों में विभाजित किया गया। पहला है प्रार्थना करने वाला वर्ग, दूसरा है युद्ध करने वाला वर्ग, तीसरा है खेती करने वाला वर्ग। तीन वर्गों के इस विभाजन को ईसाई धर्म का भी समर्थन प्राप्त था। इसी विभाजन से योद्धाओं का एक नया समूह भी निकला। इन योद्धाओं को नाइट कहा जाता था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलक वंश के बाद 1526 तक दिल्ली और आगरा पर किसका राज रहा? तुगलक वंश के बाद 1526 तक दिल्ली और आगरा पर सैयद तथा लोधी वंश का राज रहा। इसका आंसर का सी। ध्यान रखिएगा, तुगलक वंश के बाद 1526 तक सैयद तथा लोधी वंश का दिल्ली और आगरा पर राज रहा। साथ ही ध्यान रखिएगा, तुगलक वंश के बाद 1526 तक दिल्ली तथा आगरा पर सैयद तथा लोधी वंशों का राज रहा। तब तक जौनपुर, बंगाल, मालवा, गुजरात, राजस्थान तथा पूरे दक्षिण भारत में स्वतंत्र शासक उठ खड़े हुए थे। उनकी राजधानियां समृद्ध थीं और राज्य फल फूल रहे थे। इसी काल में अफगान तथा राजपूतों जैसे नए समूह भी उभरे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्ता को संभालने वाले अधिकारी को क्या कहा जाता था? इक्ता को संभालने वाले अधिकारी को इक्तदार और मुक्ति दोनों कहा जाता था। अर्थात इसका आंसर होगा सी, ए और बी दोनों। ध्यान रखिएगा, इक्ता को संभालने वाले अधिकारी को इक्तदार और मुक्ति दोनों कहा जाता था। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, पहले वाले सुल्तानों की ही तरह खलजी और तुगलक शासकों को भिन्न भिन्न आकार के इलाकों के सूबेदार के रूप में नियुक्त किए। ये इलाके इक्ता कहलाते थे और इन्हें संभालने वाले इक्तदार या मुक्ति कहे जाते थे। मुक्ति का फर्ज था सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना और अपने इक्तों में कानून और व्यवस्था बनाए रखना। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोठ की मस्जिद का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? मोठ की मस्जिद का निर्माण सिकंदर लोदी के शासनकाल में हुआ। इसका आंसर का बी। ध्यान रखिएगा, मोठ की मस्जिद का निर्माण सिकंदर लोदी के शासनकाल में हुआ। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमाली कमाली की प्रसिद्ध मस्जिद का निर्माण कब हुआ? जमाली कमाली की प्रसिद्ध मस्जिद का निर्माण सन 1528 ईस्वी के आसपास हुआ। इसका आंसर का सी। ध्यान रखिएगा, 1528 ईस्वी के आसपास जमाली कमाली की प्रसिद्ध मस्जिद का निर्माण हुआ। साथ ही ध्यान रखिएगा, जमाली कमाली की मस्जिद का निर्माण सन 1528 ईस्वी में बाबर द्वारा किया गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, मोठ की मस्जिद का निर्माण कब हुआ था? मोठ की मस्जिद का निर्माण 1505 ईस्वी में हुआ था। ध्यान रखिएगा, इसका आंसर होगा डी, 1505 ईस्वी में मोठ की मस्जिद का निर्माण हुआ था। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें।